इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप PhonePe यूज़ करते हैं और आपको कोई पेमेंट करता है या फिर आप किसी को पेमेंट करते हैं तो जो साउंड होती है PhonePe की वो आपको सुनाई नहीं देती है या फिर आवाज़ नहीं आती है नोटिफिकेशंस की। तो इस प्रॉब्लम को आप kaise sahi kare? तो यहाँ पर देखिए, मैं सैमसंग के फ़ोन में भी आपको करके बताऊंगा, अगर आपके पास रियलमी का फ़ोन है तो भी करके बताऊंगा, और अगर आपके पास ये दोनों फ़ोन में से कोई नहीं है तो सब फ़ोन में यही तरीका होता है। आप सेम तरीका अप्लाई कीजिए, आप किसी भी फ़ोन में इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे सही करने के लिए आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और इसके बाद आप सबसे पहले यहाँ पर बैटरी के ऑप्शन में आ जाएं। तो सैमसंग के फ़ोन में डिवाइस केयर में होता है ये ऑप्शन, ठीक है। तो बैटरी में आना है और आपको यहाँ पर पावर मोड में आके मेक श्योर करें आपने यहाँ पर इस तरीके से पावर सेविंग मोड तो नहीं लगाया हुआ है, ठीक है। अगर आपने पावर सेविंग मोड लगाया है तो आप पावर सेविंग मोड बंद कर दें। अगर इस तरीके से भी पावर सेविंग मोड लगाया है तो आप इसे ऑप्टिमाइज़ रखें या हाई परफॉर्मेंस में रखें, तो इसे आप बंद कर दें। इसकी वजह से होता क्या है, ऐप बैकग्राउंड में रन करना बंद कर देती है, जिसकी वजह से आपको नोटिफिकेशन के साउंड्स नहीं आते हैं। और इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर फ़ोन की सेटिंग्स में आना है और एप्लीकेशन मैनेजर में आना है। यहाँ पर आप अपनी PhonePe की एप्लीकेशन को ढूंढ लें। ये रही PhonePe की एप्लीकेशन, इसे क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा बैटरी का ऑप्शन, ठीक है। तो अलाउ बैकग्राउंड एक्टिविटी, अगर ये ऑफ होगा तो आप इसे ऑन रखें, ठीक है। अगर ऑलरेडी ऑन है तो एक बार ऑफ करें और वापस से ऑन कर लें। इसके बाद आप, इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपको सारे साउंड आएंगे, जो भी आपको पेमेंट करता है साउंड आएंगे। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो एक बार PhonePe को अनइंस्टॉल कीजिए और इसे वापस से इंस्टॉल कीजिए। पहले इसे अनइंस्टॉल कीजिए और इसे वापस से इंस्टॉल कीजिए, then आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पर अगर आपके रियलमी के फ़ोन में ये नहीं चल रहा है तो आपको सेम वैसी मेथड करना है, थोड़ा सा फ़र्क होता है। सेटिंग्स में जाना है आपको और यहाँ पर आपको अपना बैटरी का ऑप्शन ढूंढ लेना है। तो ये रहा बैटरी का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपका देखिए पावर सेविंग मोड ऑन नहीं होना चाहिए, आपको इसे ऑफ रखना है और सुपर पावर सेविंग मोड भी ऑफ रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए ऐप मैनेजमेंट में जाना है और यहाँ पर आपको ऑटो लॉन्च ऐप्स दिखाई देगी। तो यहाँ पर आपको अपने PhonePe की एप्लीकेशन ढूंढ लेनी है, इसे ऑन कर लेना है। बेसिकली होता क्या है, बहुत सी ऐप बैकग्राउंड में रन नहीं होती हैं, ये आप ऑन कर लेते हैं तो इसके बाद आपकी ऐप बैकग्राउंड में रन होने लगेगी और आपको साउंड्स आएंगे आपके और सारे पेमेंट के। इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।